आरेशेस की योजना ये है कि आरेशेस एक राष्ट व्याप्ती आतंकवादी संगटन है बजमेर बाम ब्लास्ट में उनके कारेकरता को आजीवन कारावास हुआ इसका मतलब जो बात मैं कह रहा हूं नयाई पाली का भी इस बात को मनती है तो वो संगटन आतंकवादी है सविधान विरोधी है और देश को तोड़ने के साजिश में शामिल है ये जानकारी लोगों तक पहुँचनी चाहिए ये जानकारी लोगों तक नहीं पहुँचनी चाहिए ऐसी उनकी रन्निती है साथियों आप लोगों को याद होगा 6 अक्टूबर को हमने RSS के हेटकॉर्टर पर एक लाख लोगों का मोर्चा लेकर जाने का ऐलान किया था मेरे जानकारी में हमारे संगटन की देड़ लाख से ज़्यादा लोग नाक्पूर में पहुच गए और वो लोग अलग अलग जगे पर सारे नाक्पूर में अलग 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 जगे पर रुके हुए है अलग अलग स्थानों पर रुके हुए है और बेजनबा ग्राउन पर उनको इखटा होने के लिए कहा गया था ये जानकारी पहले से कारे करताओं को दी गए थी अब मैं उस संदर में कुछ खास बाते आप लोगों को कहना चाहता हूँ आप लोगों को ये जानकारी भी मिल गई होगी के नाकूर हाइकोर्ट के द्वारा हमारे मोर्चा का जो कारे करम है उस कारे करम की और कारे करने की अनुमती को हाइकोर्ट ने देने से मना कर दिया और ये नियाई पालिका के द्वारा नियाई पालिका को धमकी दे कर ऐसा करवाया गया उसके उसकी सारी गवाई वकिलों के पास है और वकिलों ने इस सारी जानकारी को संगतन को देने का प्रयास किया है संटन के पास उसकी जानकारी है इस बात को ध्यान में रखते हुए हम मामला सुप्रिम कोर्ट में लेकर गए है और आज सवेरे उसकी सुनवाई होने की संभावना है ऐसे स्थिती में सुप्रिम कोर्ट का ओर्डर आने के बाद हम लोग आन्दोलन की रूप रेखा सुप्रिम कोर्ट के आदेश के तहद घोशित करेंगे सुप्रिम कोर्ट का जो भी आदेश रहेगा उस आदेश के फ्रेम वर्क में जब हमारी कार्य परनाली है कानून और सविधान के दायरे में रहकर कार्य करनी की जो हमारी कार्य प्रनाली है हम उसका उलंगन ना करते हुए हम अपने कार्य नीती पर अमल करने का काम करेंगे इसलिए मैं सुप्रिम कोट के आदेश की जो मोर्चा आरेश्वस के हेट कौर्टर पर ले जानी की हमारी मूल योजना है उस पर अमल करने का तोर तरीका आपको बताया जाएगा इसके लिए जैसे हमने पूर्व में निर्दाजित था कि ग्यारा बजे से लेकर दो बजे तक हम वहाँ पर इखटा होने के लिए एक आरेकरम रखा था और वो इखटा होने के बाद वहाँ से हम लोग चरणबद तरीके से वहाँ से वो मौर्चा निकालने वाले थे अब ये जो मौर्चा है वो सुप्रिम कोट के آर्डर तक आर्डर तक जो है हम उसकी वेट कर रहे हैं राक देख रहे हैं उसके दायरे में हम इसका फैसला, फाइनल फैसला जो है आपको बोचित करेंगे, जानकारी देंगे, मगर जो हाइकोड का दिया हुआ फैसला है, उसके दाइरे में जो शड़ेंत्र किया गया, आर्टिकल उन्नीस में जो हमारा मौलिक अधिकार है, उसको रोकने के लिए जो शड़ेंत्र किया ग उस शड़े इंत्र को ध्यान में रखते हुए हम लोग जो है अपना कारेकरम लेने की योजना बना रहे हैं तो आरेशेस की योजना क्या है आरेशेस की योजना ये है कि आरेशेस एक राष्ट व्याप्पी आतंकवादी संगटन है बाजमेर बाम ब्लास्ट में उनके कारेकरता को आजीवन कारावास हुआ इसका मतलब जो बात मैं कह रहा हूँ नियाई पाली का भी इस बात को मनती है और और अठा केसेस सारे देश भर में उनके खिलाब चल रहे है और एक केस आरेसेस पर आईसी भी चल रही है जो देश द्रोह का मुकतमा एफ़ायर दाखिल किया गया है जो अपने आप को देश भक्त संगटन कहता है वो संगटन ने अभी तक ऐसा कोई रिजोलोशन पास नहीं किया है आरेसेस के सेंटरल कमीटी में कि वो सविधान पर यकिन करते हैं विश्वास करते हैं बल्कि वो अपने कारिकरताओं को सविधान के विरोध में बोलते रहते हैं इन सारी बातों को उनका प्रयास है रास्टी अस्तर पर उनका जो प्रयास जो जानकारी हमारे पास आई हुई है इस मोर्चे को रोखनी की बात या तमाम प्रकार की आतंगवादी गतीदियों के सम्मंद में सारे देव भर में लोगों को जानकारी ना मिले इसका जतन इसकी कोशिज जो जै जिस लेवल पर कर रहे हैं उसके सारा डाटा हमारे पास अवैलिबल है उन बातों को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने ये सोचा कि इसके पीछे ये संगटन आतंगवादी है ये संगटन सविधान विरोदी है और हिंदु मुसल्मान के जिस थेरी पर भारत का 14 अगस्त 1947 को विभाजन हुआ वो दुबारा देश में ऐसे हालात उन्होंने पैदा कर दिये है देश विभाजन के हालात उन्होंने पैदा कर दिये इसके विरोद में हमारा अंदोलन जारी रहेगा अब वो नाकुर की हमारे महारयाली को RSSS के हिटकॉर्टर पर जाने के लिए रोकने की वो कोशिश कर रहे है पुलिस का सहरा लेकर कोट का सहरा लेकर धमकी का सहरा लेकर वो ऐसा प्रयास करते हुए दिखाई दे रहे है तो वो संगटन आतंकवादी है सविधान विरोधी है और देश को तोड़ने के साजिश में शामिल है यह जानकारी लोगों तक पहुंचनी चाहिए यह जानकारी लोगों तक नहीं पहुंचनी चाहिए ऐसी उनकी रन्निती है इस रन्निती को ध्यान में रखते हुए हम हमारा आंदोलन पुनर परिभाशित करते हैं हमारा आंदोलन हम लोग दुबारा दूसरे तरीके स वो एक जगा हमारा मूर्चा लेकर जाने के लिए रोक लगा रहे हैं, तो हम 674 जिलों में, 31 राज्यों में, 674 जिलों में, और 4,000 से ज़्यादा तसिलों में, 22,000 से ज़्यादा ब्लॉक में, और 1,500,000 से ज़्यादा गाउं में, हमारा आंदोलन चार चर्णों में, चार चर्णों में घोचित करते है पहला चरण 14 अक्टूबर को धरना प्रदेशन का होगा सारे देजभर के जिलों में इतने सारे जिलों में उसके बाद में 22 अक्टूबर को शुरुंखला बद्ध वो पुवास का कारिक्रम होगा इसके विरोज में शुरुंखला बद्ध सारे देजभर में शुरुंखला बद्ध वो पुवास का कारिक्रम होगा तीसरा कारिक्रम है 29 अक्टूबर को 29 अक्टूबर को ये कारिक्रम होगा प्रदर्शन रियालियों का सारे देजभर में और 6 नॉम्बर को हमारा अंदोलन होगा सारे देज़ भर में होगा RSS के विरोद में होगा जेल भरो अंदोलन अवरी जेल भरो अंदोलन में हम लोग एक मैने में 11 लाख लोगों को जेल में लेकर जाने का रिजिस्ट्रेशन अभवयान शुरू करेंगे ये अभियान आज से शुरू हो जाएगा सारे देजबर से 11 लाख लोगों को RSS के सविधान विरोत के लिए RSS आतंकवादी संगटन है ए राश्ट व्यापी संगटन है और इसके सम्मन्द में जो स्टेट लेवल के बड़े पुलिस ओफिसर मुश्रिश साब ने इसके बारे में वीडियो घोशित किया है किताब घोशित किया है किताब लिखा हुआ और सारे के सारी सबुत दिये हुए है वो सारी बाते जो है सोशल मेडिया में आप लोगों को सारे सबुत जो है दिये जाएंगे और उसके विरोध में 11 लाख लोगों को रिजिस्टर किया जाएगा जेल भरो अंदुलन के लिए के RSS पर पाबंदी लगाई जाए यह आतंकवादी संगटन के तोर पर यदि दूसरे संगटनाओं पर पाबंदी लगाई गई है तो यह आतंकवादी संगटन है और उस सम्मन्द में उनके कारेकरताओं को आजीवन का रावास हुआ है आजमेर बामबलास्ट में और यह जितने भी बामबलास्ट 2000 और 2020 के बीच में हुए है उसमें RSS के लोगों का ही हाथ है इसके सारे के सारे सबूत जो है मुश्रिफ साथ ने किताब में दिया हुए है और उसकी जाच चल रही है उन पर देजरोह का मुकदमा भी चल रहा है इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए हमारी केद्र सरकार को मांग है सारे देश के राज्य सरकारों को मांग है कि ये इस पर राश्टी अस्तर पर बेहन लगाया जाए ये आतंगपादी संगटन है इस पर बेहन लगाए ये देश रुदी संगटन है देश को भिवाजन करने का हिंदु-मसल्मान के नाम पर साजिश कर रहे हैं तो इसलिए मैं इन पर पाबदी लगाने की मांग कर रहा हूँ और इसके लिए 11 लाख लोगों को हम लोग जिल भरो अंदुलन करेंगे इसकी तयारी करने का आज मैं ऐलान करता हूँ ये चार चर्णों का हमारा कारेकरम रहेगा ये कारेकरम नाकूर में RSS के हेटकॉर्टर पर जो मोर्चा हम लेकर जाने वाले थे जिसको आई कोर्ट ने रोक लगाने का प्रयास किया जिसके विरोध में हम सुप्रीम कोर्ट में गए हुए है यदि सुप्रीम कोर्ट हमको मोर्चा निकालनी की अनुमती देती है तो ये मोर्चा भी निकाला जाएगा आने वाले समय में मगर इसके पहले अभी आज से हम ये चार चर्णों का जो नाकूर के हेड़कोर्टर पर मोर्चा लेकर जाने का कारेकरम है उससे कम से कम 25 गुना बड़ा कारेकरम राश्टी इस्तर का कारेकरम इस सारे देश भर के लोगों को संगटन को इस काम को जुटने के लिए मैं आवान करता हूँ पूरे ताकत के साथ पूरे शक्ती के साथ पूरे ख्शमता के साथ इसमें सारे देश भर के लोगों को जुटना होगा ये हमारे भविश्य के लिए हमारे देश को बचाने के लिए सवीधान को बचाने के लिए ये सबसे ज़्यादा जरूरी है ये काम करना होगा और देश वासियों को भी मैं सारे देश के शडूल कास के लोगों को Most Backward Schedule Cash के लोगों को, Extreme Backward Schedule Cash के लोगों को, Schedule Tribe के लोगों को, Nominic Tribe के लोगों को, और MBC के लोगों को, OBC के लोगों को, और Minority के लोगों को, तमाम लोगों को इस आंदोलन में सारे देज़ भर में शरीक होने के लिए कह रहे हैं. इसलिए मैं इस बात को आप लोगों को आवान करता हूँ